Hi everyone, I am Richa, welcome back to Parcham. आज के सेशन में हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं, यूनाइटेड नेशन या संयुक्त राष्ट्र के प्रिंसिपल ऑर्गन्स, यानी कि ये जो पूरा यूनाइटेड नेशन संयुक्त राष्ट्र है ये फंक्शन किस तरह से करता है, उसके मुख्य अंग कौन-कौन से हैं। UN General Assembly है, Security Council है, Security Council बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत एंटी डेमोक्रेटिक फीचर भी रखता है, तो ये सारी चीज़ें देखेंगे क्या क्रिटिसिज्म्स हैं उसके। उसके बाद, अ, international court of justice discuss करना है, ECOSOC यानी इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल है वो देखेंगे, Trusteeship Council क्या है, क्यों आजकल अब फंक्शन नहीं करता है, उसके बाद सेक्रेटेरिएट क्या है, अलग-अलग जो सेक्रेटरी जनरल्स बने उनसे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे और इंपॉर्टेंट MCQs जो हो सकते हैं उनके बारे में भी बात करेंगे। क्यों इतना सब कुछ? क्योंकि ये जो यूनाइटेड नेशन है ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है, right from one day examination to IAS mains, कोई भी एग्जाम ऐसा नहीं होता जहां यहाँ से क्वेश्चन नहीं बनते हो, ठीक है। तो अच्छे से हमें डिस्कस करना है, अननेसेसरी डेप्थ में नहीं जाएंगे, लेकिन कुछ भी इंपॉर्टेंट आज मिस नहीं होगा। ईच एंड एवरी स्टूडेंट जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम देता है यहाँ ये टॉपिक आपको पढ़ना ही होता है। इस सेशन के बाद मुझे नहीं लगता और ज़्यादा ज़रूरत आपको डेप्थ में जाने की पड़ेगी, ठीक है जी। But before that wishing you all a very happy Rakshabandhan. सभी को रक्षाबंधन की ढेरों शुभकामनाएं। भाई बहन का त्योहार माना जाता है डेफिनेटली, लेकिन आज कोशिश कीजिए एक रक्षा सूत्र खुद के साथ भी बांधने का, यानी एक ऐसा प्रॉमिस खुद से कीजिए कि आप अपनी मेंटल हेल्थ, इमोशनल हेल्थ की रक्षा करेंगे, because ये कोई और नहीं कर सकता, ये आप ही को करनी होती है। और हर केयर की, हर रिलेशन की शुरुआत हमसे होती है, हमारे माइंड, हमारे मेंटल स्टेबिलिटी, इमोशनल स्टेबिलिटी से होती है। तो छोटी-छोटी प्रैक्टिस ही सही, कुछ पॉजिटिव रीडिंग सही, कुछ थोड़ा सा 5-10 मिनट का ही सही, पर मेडिटेटिव एक्सपीरियंस, कुछ ना कुछ ऐसा कीजिए जिससे आपकी इमोशनल और मेंटल वेलबींग सही रह सके। आज ये रक्षा सूत्र जरूर बांधिएगा खुद से, ठीक है। ऑन this note चलिए let us start with today's session. Parcham ने 5 ईयर कंपाइलेशन किया है एसएससी PYQs का। सो एसएससी के अंडर में जो भी इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशन आते हैं जैसे CGL, CHSL, CPO, MTS, then your JE, इन सब का 5 साल का year wise and subject wise पूरे जीके का history, geography, polity, economy, science, इस तरह से पूरा कंपाइलेशन आपके लिए लाया गया है। Because किसी भी एग्जाम को अगर क्रैक करना है, सिलेबस और PYQs इन दोनों पे बहुत पकड़ होनी जरूरी है। PYQs को हम यूजुअली फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं, लेकिन ये पूरी सोल दिखा सकता है उस एग्जाम की आपको। तो ये जब आप डॉक्यूमेंट अच्छे से स्टडी कर लेंगे तो डेफिनेटली आपको समझ में आ जाएगा आपका एग्जाम आपसे पूछ क्या रहा है। इसी तरह से और भी एग्जाम्स के कंपाइलेशन जल्दी आपके लिए लेके आएंगे। अभी के लिए ये अवेलेबल है parcham ऐप से या फिर parcham classes dot in से आप एक्सेस कर सकते हो। एंड रक्षाबंधन के उपलक्ष्य पे बहुत हैवी डिस्काउंटेड सेल आपके लिए लाई गई है जो कि आज अभी लाइव हो चुकी है और कल सुबह यानी कि, अ, थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त नौ बजे तक ये चालू है। So do take help of that sale. अगर आप कुछ भी बाय करने का प्लान कर रहे हो तो definitely checkout Parcham app for all the heavy discounts. Happy Rakshabandhan. चलिए आ जाते हैं अब आज के सेशन की तरफ। सो United Nations क्या है? हालांकि पिछले सेशन में एक सेशन हमने ऑलरेडी यूएन का लिया है जिसके अंदर हमने डिटेल में बात की है यूनाइटेड नेशन क्यों बना, कैसे बना, किन बैकड्रॉप में बना, वर्ल्ड वॉर टू का समय चल रहा था और इससे पहले एक लीग ऑफ नेशंस भी बना था, तो वो लीग ऑफ नेशन क्या था, वो क्यों बना, क्यों फेल हुआ, ये सारा डिस्कशन हमने एक सेशन में ऑलरेडी कर लिया है। अगर आपने वो सेशन नहीं देखा डू नॉट वरी, बिकॉज आज की जो हम बातें करेंगे इंडिपेंडेंट है। आज हम सब प्रेजेंट की बात करेंगे, पिछले सेशन में हमने सारी पास्ट की बात की थी। दोनों सेशंस इंपॉर्टेंट है, पर आप ये इंडिपेंडेंटली पढ़ सकते हो और उस सेशन को आप बाद में देख सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। चलिए अब कंप्लीटली फोकस करेंगे आज के सेशन में, हर एक बच्चे को समझ में आने वाला है। चलो, यूनाइटेड नेशन या संयुक्त राष्ट्र क्या है? बहुत सारे नेशन, पर्टिकुलरली आज की बात करें तो 193 नेशंस हैं जो एक साथ अलग-अलग देशों की इस ऑर्गेनाइजेशन देश हैं जो कि एक साथ आते हैं। कौन से साल में ये साथ आए थे? ये 1945 में आए थे, 51 नेशंस साथ में। इनिशियली 51 नेशंस थे जो कि साथ आते हैं और आज इनकी संख्या बढ़ के 193 बन जाती है। और ये डिसाइड करते हैं कि भाई हम इस तरह से पूरे वर्ल्ड की गवर्नेंस करें, सब एकजुट होकर के आपस में सहमति से डिसीजंस लें ताकि एक और वर्ल्ड वॉर की सिचुएशन नहीं खड़ी होनी चाहिए, वर्ल्ड वॉर थ्री नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये बना था वर्ल्ड वॉर टू के एंड के टुवर्ड्स। ठीक है, सो 1945 में बना था। मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? पीस रहनी चाहिए, सिक्योरिटी रहनी चाहिए सारे पूरे जगत के अंदर, यानी पूरे across the globe. Economic and social development होना चाहिए, बिकॉज वर्ल्ड वॉर टू जब खत्म हो रहा था तो हर तरफ तबाही थी, इकोनॉमी सारी क्रैश हो चुकी थी, सोशल डेवलपमेंट की तो बात ही छोड़ दीजिए, सब कुछ ध्वस्त था तो सोशल डेवलपमेंट हो ही नहीं सकता। तो ये वापस से कायम किया जा सके, ह्यूमन राइट्स को प्रोटेक्ट किया जा सके, बिकॉज बहुत सारे लोगों के ह्यूमन राइट्स कर्ब किए गए थे, जैसे ज्यूज का जो पूरा जीनोसाइड हुआ था आप जानते होंगे, तो अलग अलग कम्युनिटीज को टारगेट करके मारा जा रहा था। तो अब जब ये ऑर्गेनाइजेशन बनी, संयुक्त राष्ट्र या यूनाइटेड नेशन जब बना, तो इन्होंने डिसाइड किया कि एक और वर्ल्ड वॉर थ्री नहीं होना चाहिए और वर्ल्ड वॉर टू से जो भी नुकसान हुए हैं उनसे वापस भरपाई की जा सके, एक डेवलप्ड ग्लोब की तरफ बढ़ा जा सके। इस ऑब्जेक्टिव से इसकी शुरुआत की गई थी। यहां तक बात क्लियर हो गई? Okay, like I told you, originally 1945 में जब यूनाइटेड नेशन बना, ये ईयर याद रखिएगा, अगर प्रिसाइसली मैं आपको डेट बोलूं 24 अक्टूबर 1945, इसको यूएन डे के तौर पे ऑब्जर्व किया जाता है, क्योंकि जो यूएन चार्टर बना था ना, इनके जो पूरे रूल्स एंड रेगुलेशंस बने थे, कैसे फंक्शन करेगा, क्या होगा, वो अप्लाई कब हुआ था, एप्लीकेशन में कब आया था, 24 अक्टूबर 1945 को आया था। ठीक है, तो ओरिजिनली 51 मेंबर नेशंस थे और वो बढ़कर के आज की तारीख में 193 हैं। प्रेजेंट मेंबर्स कितने हैं? 193 हैं, याद रखेंगे। ओके, क्या इंडिया, अब इंडिया की पोजीशन कई बार गूगल सर्च में भी हम जाते हैं, क्या इंडिया एक फाउंडिंग मेंबर था यूएन का? Yes, India was a founding member of UN. जब ये 51 नेशन साथ आए थे ना, इंडिया भी इसका एक पार्ट था। अब ऑफिशियली इंडिया ने कब ज्वाइन किया? अब देखो, एक होता है जब यूएन चार्टर बन रहा था, ये फटाफट से मैं ब्रीफिंग दे रही हूँ, जिन बच्चों ने प्रीवियस सेशन देखा होगा ना उन्होंने पढ़ लिया है, फटाफट से ब्रीफिंग ले लो, फंक्शनिंग पे चलेंगे। सो, uh, जब इनिशियली यूएन चार्टर साइन हो रहा था तो इंडिया ने भी साइन किया था, ठीक है। लेकिन साइनिंग और रेटिफिकेशन, यानी कि आपने इनिशियली साइन तो कर दिया, लेकिन अब जब उस आपकी जो सरकार है, आप वापस अपने देश जाओगे, अपनी पार्लियामेंट को बताओगे ये सारी चीज़ें लिखी गई हैं, क्या इंडिया को इसका हिस्सा बन जाना चाहिए, तो उसको कहते हैं अप्रूवल देना या रेटिफाई करना। रेटिफिकेशन कब हुआ था, यानी ऑफिशियली इंडिया यूएन का पार्ट कब बना? क्वेश्चन आता है एग्जाम में, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है ये। सो इंडिया ऑफिशियली कब पार्ट बना? थर्टीएथ अक्टूबर 1945। हाँ जी बिल्कुल, ट्वेंटी फोर्थ अक्टूबर को यूएन एग्जिस्टेंस में आ गया था, लेकिन इंडिया ने अपना रेटिफाइड यानी अप्रूव्ड डॉक्यूमेंट कब सबमिट किया है, ऑफिशियली इंडिया मेंबर कब बना? थर्टीएथ अक्टूबर 1945। लेकिन इनिशियल 51 मेंबर्स में ऑब्वियसली वो था, ठीक है। इन 51 मेंबर्स में लास्ट कौन था भाई? फिफ्टी फर्स्ट नंबर का मेंबर कौन था जिसने साइन किया? चलो बताओ, पढ़ा चुकी हूँ, आई होप मैंने यहाँ नहीं लिखा हो, नहीं लिखा है, चलो बताओ। 50 मेंबर्स एक साथ आए थे, फिर एक नेशन था जिसने लास्ट में आकर के साइन किया था, जल्दी से बता दो। चलो, रिसेंट मोस्ट एडिशन, ये जो हम बोल रहे हैं ना 193 मेंबर नेशंस आज पार्ट हैं यूएन का, तो उनमें लास्ट एडिशन यानी 193rd नंबर का नेशन कौन सा है? साउथ सुडान, जिसने जुलाई 2011 के अंदर यूएन को ज्वाइन किया था। उसके बाद अभी और कोई भी मेंबर इसमें एड ऑन नहीं हुआ है। अब यूएन के हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यूयॉर्क के अंदर है। यूनाइटेड नेशन के हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क के अंदर है। सिर्फ एक प्रिंसिपल ऑर्गन है, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस। हम जो 6 प्रिंसिपल ऑर्गन अभी पढ़ेंगे ना, 6 मुख्य अंग, उसमें से एक ऑर्गन है जो कि हेग नेदरलैंड्स में हेडक्वार्टर्ड है, बाकी सारे ऑर्गन्स न्यूयॉर्क से ही ऑपरेट होते हैं, ठीक है। नाउ ये भी कई बार पूछ लिया जाता है कि यूएन की कितनी ऑफिशियल एंड वर्किंग लैंग्वेजेस हैं और कौन-कौन सी हैं। आपको चार ऑप्शन दे देंगे, इनमें से कौन सी नहीं है, इनमें से कौन सी एटसेट्रा। तो 6 ऑफिशियल एंड वर्किंग लैंग्वेजेस हैं, ये याद रखिएगा। कितनी है? 6 हैं। कौन कौन सी है? सबसे पहले ये 5 थी और अरबिक बाद में लास्ट में ऐड की गई थी। So initially Chinese, English, French, Russian and Spanish. जब यूएन बना था तो उस समय जो भी मेजर पावर्स थी ना वर्ल्ड वॉर टू जीतने के बाद, उनकी ही, उन्हीं को आप Security Council में भी परमानेंट मेंबर के तौर पे देखोगे, अभी मैं पढ़ाऊंगी, और उन्हीं की लैंग्वेजेस को ऑफिशियल लैंग्वेजेस के तौर पे स्टैब्लिश किया गया था। तो इंग्लिश थी, फ्रेंच, रशियन, स्पेनिश और चाइनीज, और फिर बाद में अरबिक को ऐड कर दिया गया था। तो 6 ऑफिशियल लैंग्वेजेस ये होती हैं। कैसे याद करवाया था? कैसे करवाया था? स्कार्फ से करवाया था, S C A R F, और मैंने कहा था ई तो आएगा ही, क्योंकि इंग्लिश तो आएगा ही, तो स्पेनिश, चाइनीज, अरबिक, रशियन और फ्रेंच, और इंग्लिश तो जानी नहीं है कहीं, तो स्कार्फ से आप ये छह लैंग्वेजेस याद रख सकते हो। अब यूनाइटेड नेशन का प्रेडिसेसर या प्रीकर्सर, प्रेडिसेसर यानी इससे पहले कौन सी एक ग्लोबल ऑर्गेनाइजेशन थी, तो लीग ऑफ नेशंस। कौन सी थी? League of Nation. Treaty of Versailles 1919 में साइन हुई थी, जिसके तहत लीग ऑफ नेशंस बना था 1920 में। लीग ऑफ नेशंस की स्थापना कब हुई थी? 1920 में। 1946 में इसने अपनी फंक्शनिंग बंद कर दी थी, 1945 से यूएन ने अपना काम चालू कर दिया था। ठीक है जी, ये पूरा मैंने ब्रीफ दे दिया आपको, जिन्होंने प्रीवियस सेशन देखा होगा उनके लिए रिकैप हो गया, जिन्होंने नहीं देखा होगा आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग मिल गई होगी। यहाँ तक क्लियर है? अब आज की पूरी कहानी इन सिक्स बॉडीज के इर्द गिर्द रहने वाली है। तो यूएन के प्रिंसिपल ऑर्गन्स यानी मुख्य अंग जिनके थ्रू वो ऑपरेट करता है, सबसे पहला United Nation General Assembly, United Nation General Assembly महासभा जिसे बोलते हैं। अभी सबको डिटेल में पढ़ना है हमें, ठीक है, लेकिन अभी ब्रीफिंग ले लो। UN General Assembly में जितने भी मेंबर नेशंस हैं यूएन के, कितने मेंबर नेशंस हैं? 193। तो ये सारे के सारे मेंबर नेशन सिर्फ एक ऑर्गन के अंदर आपको एक साथ दिखते हैं और वो है यूएनजीए, UN General Assembly, और बाकी कहीं भी सारे मेंबर्स का रिप्रेजेंटेशन नहीं होता है। ठीक है, ये साल में एक बार मिलती है, अभी डिटेल पढ़ेंगे। दूसरा प्रिंसिपल ऑर्गन आता है United Nation Security Council. Hindi वाला भी मैं साथ में खोल लेती हूँ ताकि वो बच्चे भी समझ सके, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद। ठीक है, सो UN Security Council ये सबसे विवादास्पद यानी सबसे ज्यादा कंट्रोवर्शियल प्रिंसिपल ऑर्गन माना जाता है पूरे United Nations का। क्यों, क्या कंट्रोवर्सी एसोसिएटेड है, क्या डिसबैलेंस ऑफ पावर है, वो सब हमें डिस्कस करना है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है UN Security Council डिटेल में पढ़ना, क्योंकि इसको अनडेमोक्रेटिक बोला जाता है। क्यों अनडेमोक्रेटिक, कौन सा अनडेमोक्रेटिक इसका पार्ट है, कितने मेंबर्स होते हैं, कैसे इलेक्ट किए जाते हैं, all this is very important. ठीक है, डिटेल में पढ़ेंगे अगेन। थर्ड प्रिंसिपल ऑर्गन आता है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस यानी कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, जब हम लीग ऑफ नेशन पढ़ा था, यानी यूएन से पहले लीग ऑफ नेशंस था, लीग ऑफ नेशन ने भी एक कोर्ट ऑफ इंटरनेशनल जस्टिस बना के रखा था, तो हमने एज इट, मतलब हमने इन द सेंस यूएन ने एज इट इज उसको ले लिया। वो हेग नीदरलैंड्स में था, ये भी हेग नीदरलैंड्स में हेडक्वार्टर है। कैसे फंक्शन करता है, इंडिया के भी एक जज हैं जो इसका मेंबर हैं, इसके मेंबर हैं, वो सब अभी देखेंगे। फिर आता है fourth principal organ economic and social council, ECOSOC. इसको क्या बोल देते हैं, ECOSOC, economic and social council. तो जितनी भी इकोनॉमिक या सोशल या एनवायरमेंट रिलेटेड एक्टिविटीज होती हैं, मीटिंग्स होती हैं, कंडक्ट किया जाएगा, फॉलो अप लिए जाएंगे, वो सब यहाँ से होते हैं। जितनी भी यूएन एजेंसीज हैं, जैसे कि आप यूनिसेफ, यूनेस्को, यूनाइडो, डब्ल्यूटीओ, ये सब वर्ल्ड बैंक, ये सब बातें सुनते होगे ना, इन सब के न्यूज़ में कहीं ना कहीं मेंशन आता है, वो सब you ECOSOC के थ्रू कोऑर्डिनेट करती हैं। अभी अगेन पढ़ेंगे। फिर आता है Trusteeship Council, ये सबसे लीस्ट फंक्शनल बॉडी रह गई है, क्यों देखेंगे। सेक्रेटेरिएट, जैसे हर ऑफिस में सेक्रेटेरिएट होता है, ये भी सेक्रेटेरिएट, और सेक्रेटेरिएट के हेड को बोलते हैं सेक्रेटरी जनरल, और जो कि सारे एडमिनिस्ट्रेशन का हेड माना जाता है। ओके, एंटोनियो ग्यूटेरेस हैं अभी। तो एक एक करके अब ये लेते जाएंगे और सब हम पढ़ते जाएंगे। ये हिंदी में लिखा हुआ है, आर्थिक और सामाजिक परिषद हो गया, न्यास परिषद हो गया, सचिवालय हो गया। ठीक है, Trusteeship Council को न्यास परिषद बोलते हैं, सेक्रेटेरिएट को सचिवालय बोलते हैं। यहाँ तक की बातें क्लियर है? ओके, चलिए तो अब हम एक एक करके प्रिंसिपल ऑर्गन्स लेते जाएंगे और उनको पढ़ते जाएंगे। ठीक है, सबसे पहले हम आएंगे यूएनजीए यानी यूनाइटेड नेशन general assembly या महासभा, संयुक्त राष्ट्र महासभा। अब देखो नाम से समझ में आ रहा है, general assembly यानी जनरल ऑल द मेंबर्स, जितने भी सारे मेंबर्स हैं they can sit. तो ये यूएन का हॉल है जहाँ पे असेंबली की मीटिंग कंडक्ट की जाती है। अच्छा, बिफोर we move forward मैं पीडीएफ की इंफॉर्मेशन दे दूं, बिकॉज पढ़ाई के फ्लो में I will forget this thing. तो जो मैंने फर्स्ट सेशन में यूएन का आपको वीडियो दिया है और आज वाले सेशन दोनों का एक कंबाइंड पीडीएफ है जो आपको parcham classes dot in website पे अवेलेबल करवा दिया गया है। जो लेना चाहे वहां से जाकर के परचेज कर सकते हैं। जिनके पास में पीडीएफ बैंक है, तो पीडीएफ बैंक का एक फीचर होता है कि यूट्यूब पे आप जो भी कुछ पढ़ते हो उन सभी के पीडीएफ उस बैंक में ऐड किए जाते हैं और वो आपको parcham ऐप से मिल जाता है। तो जो बच्चे बहुत ज़्यादा पीडीएफ के थ्रू पढ़ते हैं उनके लिए रिकमेंडेड होता है पीडीएफ बैंक ले लो, इकोनॉमिकल भी पड़ेगा और रीजनेबल भी पड़ेगा, ठीक नहीं मतलब कन्वीनियंट भी पड़ेगा, आपको बार बार जाकर के बाय नहीं करना पड़ेगा। ठीक है, पीडीएफ की कॉस्ट काफ़ी नॉमिनल रखी जाती है ताकि जो बच्चे खरीदना चाहें ईजिली अफोर्ड कर सके। चलिए, सो अब हम आ जाते हैं general assembly या महासभा पे। Whatever is written everything is important. अब देखो यूएनजीए क्या है, मेन पॉलिसी मेकिंग ऑर्गन है। जितनी भी पॉलिसीज बनेंगी राइट वो मेनली यूएनजीए बनाता है, बिकॉज सारे मेंबर नेशंस पार्टिसिपेट करते हैं तो सब आपस में डायलॉग डिस्कोर्स कर सकते हैं, मेजॉरिटी के साथ में डिसीजंस लिए जा सकते हैं। तो जितने भी main main policy making work होते हैं वो यहाँ पे किए जाते हैं, क्योंकि मल्टीलेटरल डिस्कशन का प्रोविजन देता है, सारे अलग अलग आयाम पे डिस्कशंस कर सकते हैं। All 193 members are represented, only UN main organ है, अकेला एक मेन बॉडी है यूएन का जहां पे यूनिवर्सल रिप्रेजेंटेशन होता है। यूनिवर्सल यानी सारे मेंबर्स यहाँ पे आकर के पार्टिसिपेट कर सकते हैं। हर मेंबर स्टेट को एक एक वोट दिया हुआ होता है, जो भी मुद्दे होते हैं उन पे वोटिंग होती है और हर एक मेंबर के पास एक वोट होता है। ठीक है, ये जो यूएनजीए है ये रेगुलर सेशंस में मिलती है साल में एक बार। इनकी मीटिंग एनुअली होती है, एक बार होती है, और यूजुअली एक बार इन द सेंस पूरे साल ऐसा नहीं है बार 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 हर महीने मिल रहे हैं, नो। इनकी जो एनुअल मीटिंग्स होती हैं वो रेगुलर सेशन में होती हैं, जो सितंबर से लेकर दिसंबर तक या उसके बीच में स्ट्रेच होती हैं, और उसके बाद अगर कभी ज़रूरत पड़ेगी तो होगी, वरना एनुअली एक बार इनकी मीटिंग होती है सितंबर से दिसंबर तक। ठीक है, सो एनुअल वंस। देन जो हर एक जैसे यूएनजीए है उसका भी कोई प्रेसिडेंट होगा, कोई ना कोई प्रिजाइड करेगा ना। अगर आपने यहाँ पिक्चर में थोड़ा ध्यान दिया होगा, ये वाली जो सीट आप देख रहे हो ना, यहाँ पे प्रेसिडेंट विराजेंगे और फिर सारे लोग बैठ करके मेंबर नेशंस डिस्कस करेंगे। सो यूएनजीए का जो प्रेसिडेंट होता है वो हर साल इलेक्ट किया जाता है वन ईयर टर्म के लिए, ठीक है, एक साल की टर्म के लिए उनको इलेक्ट किया जाता है। सो, ये ध्यान रखिएगा कि यूएनजीए के प्रेसिडेंट का टेन्योर कितना होता है, वन ईयर, वन ईयर। अगले साल वापस चेंज हो जाएंगे, अगले साल वापस चेंज हो जाएंगे। सो, अभी जो यूएनजीए सेवेंटी सेवेंथ general assembly का पूरा टाइम चल रहा है और उसके अभी प्रेसिडेंट कौन है, साबा कोरोसी, हंगरी के हैं, साबा कोरोसी। सो, ये भी जो भी चीज़ें बोल्ड कर दी है मैंने अलग से इंपॉर्टेंट है। सेवेंटी सेवन general assembly है, उसके प्रेसिडेंट कौन है, हंगरी के कसाबा कोरोसी हैं। ऑल्सो जो अगला सेशन होगा ना, सेवेंटी एट्थ सेशन, जो कि जनवरी से स्टार्ट हो जाना है, तो सॉरी सितंबर से, coming September to this September, so उसके लिए भी अभी से प्रेसिडेंट डिसाइड हो चुके हैं कौन रहेंगे। सो, वो रहने वाले हैं ट्रिनिडैड एंड टोबैगो से Dennis Francis, Trinidad and Tobago Dennis Francis. तो ये दोनों का नाम ध्यान रखेंगे। अभी जो करंट प्रेसिडेंट है यूएनजीए के वो हंगरी के हैं कसाबा कोरोसी, और सेवेंटी एट सेशन जो यूएनजीए का होगा उसके प्रेसिडेंट कौन होंगे, ट्रिनिडैड एंड टोबैगो से डेनिस फ्रांसिस। जो नया सेशन, जो नए प्रेसिडेंट का टेन्योर है, जो नया सेशन है वो सितंबर से ही शुरू होगा। तो सितंबर में ये लोग मिलते हैं, नया नया सेशन स्टार्ट होता जाता है। This is how it functions. ना अब हम आते हैं यूएनजीए के मेन फंक्शंस। एक तो हमने बोला ठीक है प्रिंसिपल ऑर्गन्स है, ऑर्गन है, सारे मेन डेलिब्रेशंस यहाँ होंगे, पर किस तरह के डेलिब्रेशंस, किस तरह के डिस्कशंस, किस तरह के नतीजे, तो वो देखते हैं। की डिसीजंस यूएनजीए के क्या रहते हैं। अगर आपको सेक्रेटरी जनरल अपॉइंट करना है, कहाँ का, United Nations का एक सेक्रेटरी जनरल होता है जो कि एडमिनिस्ट्रेटिव हेड होता है, जितने भी एडमिन वर्क होंगे वो आ, उनका हेड होता है। और ऑल्सो ये अपने सजेशंस वगैरह भी देता है कि जो भी डिसीजंस लिए जा रहे हैं यूएन में वो किसी भी तरह से नेगेटिव इंपैक्ट तो नहीं करेंगे ग्लोबल पीस वगैरह को, तो ये अपने रिकमेंडेशन सजेशंस भी दे सकते हैं। तो सेक्रेटरी जनरल का जो अपॉइंटमेंट है उसको रेकमेंड कौन करता है, Security Council करता है, ठीक है। लेकिन फाइनल डेलिबरेशन होकर डिसीजन कौन लेगा, यूएनजीए लेगी। नंबर वन, कौन से स्टेट्स यूएन की मेंबरशिप में आएंगे, स्टेट्स का मतलब है नेशंस, स्टेट्स का क्या मतलब हो गया, कंट्रीज या नेशंस, ग्लोबल लेवल पे स्टेट्स बोल दिया जाता है। तो कौन कौन से स्टेट्स को यूएन की मेंबरशिप मिलेगी, ये भी रिकमेंडेशन कौन करता है, रिकमेंडेशन आती है Security Council से, लेकिन फाइनल उस पर जो डिस्कशन, डायलॉग, डेलिबरेशन होगा और डिसीजन लिया जाएगा वो यूएनजीए के अंदर लिया जाएगा। तो देखिए हर जगह जो रिकमेंडेशन आ रहे हैं वो Security Council से आ रहे हैं, और Security Council में जब तक कोई रिकमेंडेशन पास नहीं हो जाता मेजॉरिटी से, तब तक वो यूएनजीए में नहीं आ सकता। तो Security Council के पास काफी पावर है, ठीक है।
लेकिन फाइनल जो डिसीजन है कहाँ आ रहा है, चलिए ठीक है, यूएनजीए के पास में आ रहा है। तो अभी तक हमने देखा सेक्रेटरी जनरल हो या फिर मेंबर स्टेट हो, दोनों के डिसीजन यहाँ हो रहा है। नॉन परमानेंट मेंबर्स जो हैं Security Council के, उनको कौन इलेक्ट करता है, यूएनजीए इलेक्ट करता है। अब जो Security Council है ना, उसमें टोटल पंद्रह मेंबर्स होते हैं, हम देखेंगे, जिनमें दस नॉन परमानेंट होते हैं, पांच परमानेंट होते हैं। तो ये जो दस नॉन परमानेंट मेंबर्स हैं ना, इनको कौन इलेक्ट करता है, यूएनजीए इलेक्ट करता है, ठीक है। और उसके अलावा यूएन का जो बजट होगा हर साल, कितना खर्चा हम कर सकते हैं, कौन कौन से एरिया में कितना बजट होगा, वो भी यूएनजीए डिसाइड करता है, ठीक है जी। तो चार मेन फंक्शंस हमने देख लिए, जैसे सेक्रेटरी जनरल को अपॉइंट करना हो गया, Security Council के नॉन परमानेंट मेंबर्स हो गए, उसके अलावा कौन कौन से स्टेट्स या कंट्रीज हैं जो यूएन के मेंबर बनेंगे, और बजटरी एलोकेशन, ये सारा मेन डेलिबरेशंस कहाँ होंगे, यूएनजीए के अंदर होंगे। फाइन, आगे बढ़ते हैं। Now how it works, UNGA function कैसे करता है? तो भाई 193 मेंबर्स अगर स्टेट्स बैठे हैं तो हर चीज़ वोटिंग से ही तय होगी, है ना, वोटिंग से होगी। सो डिसीजन मेकिंग जो है वो दो तरह से होती है, या तो टू थर्ड मेजोरिटी पे वर्क करती है या सिंपल मेजोरिटी पे वर्क करती है। जितने भी मेंबर्स हैं टू थर्ड मेजोरिटी या फिर सिंपल मेजोरिटी, जितने भी प्रेजेंट है उनमें फिफ्टी प्लस जो हो, मतलब फिफ्टी परसेंट प्लस जो मेजोरिटी आ जाएगी डिसीजन पे। So two third majority importance वाले जो भी डिसीजंस होंगे ना उनमें ली जाती है। जैसे कि पीस एंड सिक्योरिटी रिलेटेड कोई डिस्कशन है तो टू थर्ड मेजोरिटी यानी दो तिहाई मेजोरिटी पूरे हाउस में टू थर्ड मेजोरिटी मैक्सिमम मिलनी चाहिए तो जाके। अगर न्यू मेंबर्स को लाना है, बजटरी मैटर्स हैं, पीस एंड सिक्योरिटी है, तो टू थर्ड मेजोरिटी होगी। और उसके अलावा अगर कोई जनरल मुद्दे हैं तो उस पर सिंपल मेजोरिटी से भी डिसीजन ले लिए जाते हैं, ठीक है। नाउ सिटिंग अरेंजमेंट भी इंपॉर्टेंट है। जैसे क्लास में सिटिंग अरेंजमेंट इंपॉर्टेंट होता है ना, अगर मैम एक ही एक बच्चों को आगे बिठाए रखे तो पेरेंट्स कंप्लेन कर देंगे हमारे बच्चे को पीछे बिठा रखा है। इसी तरह से यूएनजीए में भी आगे आगे बैठना थोड़ा इंपॉर्टेंट माना जाता है। सो, ये रोटेशन चलता रहता है, कौन आगे बैठेगा कौन पीछे बैठेगा। Sitting arrangement changes each session, हर साल सिटिंग अरेंजमेंट चेंज हो जाता है, सबसे आगे कौन बैठेगा नहीं बैठेगा। सो सेवेंटी एट सेशन की अगर हम बात करें जो अब ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर का होगा, है ना, सितंबर में अब स्टार्ट होगा। सो नॉर्थ मैसेडोनिया जो है वो first seat in the hall occupy करेगा। This is also important. हाँ जी, चीफ गेस्ट होते हैं ना आगे बैठने, उस तरह की फीलिंग आएगी। So North Macedonia will be the front seat. twenty three twenty four का जो सेवेंटी एट सेशन ऑफ यूएनजीए होने वाला है। अब ये जो आपको कुछ डार्क कलर में दिख रहा है, ये एक इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि जो पहली यूएनजीए की मीटिंग हुई, सेशन हुआ था, यूनाइटेड नेशन general assembly का फर्स्ट सेशन, अभी हम सेवेंटी सेवन सेशन में हैं, अगले साल सेवेंटी एट सेशन अभी सितंबर में अभी चालू हो जाएगा। तो जो फर्स्ट सेशन था वो वेस्टमिंस्टर सेंट्रल हॉल लंदन के अंदर हुआ था नाइनटीन फोर्टी सिक्स में। सो नाइनटीन फोर्टी फाइव के अंदर यूनाइटेड नेशन एग्जिस्टेंस में आ गया था, लेकिन यूएनजीए की पहली मीटिंग कब हुई थी? नाइनटीन फोर्टी सिक्स में हुई थी, लंदन में हुई थी। आजकल कहाँ होती है? न्यूयॉर्क में होती है, तब लंदन में वेस्टमिंस्टर सेंट्रल हॉल में हुई थी, ठीक है। तो I hope United Nation General Assembly is clear to you. जितने भी मेंबर नेशंस होते हैं वो वहाँ पे अपना रिप्रेजेंटेशन देते हैं, जो इंपॉर्टेंट मुद्दे होंगे उनके ऊपर टू थर्ड मेजोरिटी से डिस्कशन लिया जाएगा, सिंपल मुद्दों पे सिंपल मेजोरिटी हो जाती है। जो प्रेसिडेंट है वो हर साल इलेक्ट किया जाता है, ठीक है। अब आगे चलते हैं।
Security Council बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, यूएनजीए भी था बट ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब देखो Security Council में ना एक ये typical horse shoe shape table होती है, जैसे वो घोड़े का खुर होता है ना, हॉर्स शू, इस तरह से, तो हॉर्स शू टेबल देखी जाती है UNSC, UN United Nation Security Council यानी सुरक्षा परिषद के अंदर। क्यों? क्योंकि कम मेंबर्स होते हैं। ये पीछे तो उनके डेलीगेट्स और बैठ गए, लेकिन टोटल मेंबर्स कितने होते हैं यूएनएससी में? पंद्रह, फिफ्टीन मेंबर्स आते हैं। इंपॉर्टेंट है, ओके। चलो आ जाओ यूएनएससी समझते हैं। Security Council प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी, नाम से समझ में आ रहा होगा Security Council है तो security, peace and security maintain करना सबसे प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, इंटरनेशनल पीस एंड सिक्योरिटी। भाई आपस में दंगे फसाद झगड़े वॉर ये सब नहीं होने चाहिए, जितना शांति से डिस्कशन किया जा सके या ऐसे डिसीजंस पे पहुंचा जा सके ताकि आपस में कॉन्फ्लिक्टिंग सिचुएशंस अराइज ना हो, war situation, disturbing situation arise ना हो, वो काम Security Council का है, ठीक है। टोटल मेंबर्स कितने होंगे यूएनएससी के? फिफ्टीन, याद कर लीजिएगा बिल्कुल, फिफ्टीन मेंबर्स यूएनएससी के। अच्छा ICJ जब हम पढ़ेंगे ना, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, उसमें भी फिफ्टीन मेंबर्स होते हैं, इसमें भी फिफ्टीन मेंबर्स होते हैं। लेकिन इन फिफ्टीन मेंबर्स का अब आप बाइफर्केशन देखिए, पांच होंगे परमानेंट। जब से यूएनएससी बना है और आज तक ये पांच मेंबर्स परमानेंट है। कौन कौन से हैं ये पांच परमानेंट मेंबर्स? सो वही जो हमने ऑफिशियल लैंग्वेजेस देखी, हाँ, so China, France, Russian Federation या रशिया बोल लो, United Kingdom and US, UK, US, France, Russia, China, पांच परमानेंट मेंबर्स हैं यूएनएससी के। इनमें से किसी की भी मर्जी के बिना यूएनएससी में कोई फैसला नहीं लिया जाता। इनमें से एक भी अगर बोल दे नहीं मैं अग्री नहीं करता तो वो फैसला नहीं लिया जा सकता। यह है वीटो पावर, अभी हम देखेंगे, ठीक है। और ये सबसे अनडेमोक्रेटिक कैरेक्टर है। तो ये पांच के नाम ध्यान रहेंगे, UK, US, Russia, France and China, ये पांच परमानेंट मेंबर्स हैं यूएनएससी के। बाकी दस नॉन परमानेंट मेंबर्स होते हैं जो हर दो साल की टर्म के लिए अपॉइंट किए जाते हैं, इलेक्ट किए जाते हैं। कौन इलेक्ट करता है? United Nation General Assembly elect करता है, हमने देखा था अभी। सो टेन नॉन परमानेंट मेंबर होते हैं elected for a two year term. ये तो परमानेंट है पांच, इनकी कोई टर्म नहीं है, लेकिन ये बाकी जो दस हैं वो दो साल के लिए अपॉइंट किए जाते हैं। अब मैं समझाऊंगी कि दो साल के लिए जो अपॉइंट किए जाते हैं फिर भी इलेक्शन हर साल कंडक्ट किए जाते हैं, क्योंकि जो दस मेंबर्स हैं ना, हर साल पांच मेंबर्स अगले साल के लिए नॉमिनेट कर दिए जाते हैं। तो आई जस्ट एक्सप्लेन, अभी के लिए इतना ही समझो। यहाँ तक की बात क्लियर है? यस नो? हाँ, तो वहां घर बैठे बैठे यस कर दो, I will get your energies के समझ में आ रहा है। सो, यहाँ तक fifteen permanent members, five fifteen members, five permanent, ten non permanent. Now हर एक मेंबर के पास वन वोट है, all fifteen members have got one vote under the charter कि भाई जो भी डिसीजन लिया गया है, अगर UN Security Council ने कोई डिसीजन ले लिया है तो फिर everybody has to agree to it council decision के साथ में। Under the charter all member states, all member states will have to agree और comply with that particular decision, ठीक है।
कुछ डिसीजन ऐसे थे जिनमें यूएनएससी रिकमेंडेशन दे रहा है लेकिन फाइनल डिसीजन यूएनजीए का था, ठीक है, ध्यान है कुछ ऐसी चीज कि यूनाइटेड नेशन general assembly ने रिकमेंडेशन दिया कि सिक्योरिटी सेक्रेटरी जनरल कौन होना चाहिए, लेकिन United United Nation Security Council ने रिकमेंडेशन दिया लेकिन यूएनजीए ने फाइनल डिसीजन लिया। ये कुछ केसेस हैं, लेकिन ऐसे डिसीजंस जो कि यूएनएससी ही लेगा, जैसे पीस और सिक्योरिटी से रिलेटेड, वो सबको मानने पड़ेंगे, उसके ऊपर फिर यूएनजीए के अंदर डेलिब्रेशन नहीं होगा। ओके, चलिए, सो Security Council का जो प्रेसिडेंट होगा वो हर मंथ चेंज होता है रोटेशन पे। अब ये जो पंद्रह मेंबर नेशंस है ना, उन्हीं में हर महीने हर महीने नया नया प्रेसिडेंट बनता रहेगा। प्रेसिडेंट का काम क्या होता है? पूरी मीटिंग को प्रिजाइड करना, यानी कोऑर्डिनेट करना होता है, लीड करना होता है, तो ये हर महीने चेंज होता रहता है। अब आ जाइए इंडिया की बात करते हैं, और ये मैंने क्वेश्चन आपसे पिछले सेशन में पूछा था कि इंडिया टोटल कितनी बार यूएनएससी का मेंबर बन चुका है, ठीक है, यानी कि ये जो दस नॉन परमानेंट मेंबर्स हमने बोले ना, फाइव तो परमानेंट हो गए, प्लस ये दस नॉन परमानेंट मेंबर हैं, तो इन दस नॉन परमानेंट मेंबर में इंडिया कितनी बार रिप्रेजेंट हुआ है, तो टोटल एट टाइम्स रिप्रेजेंट हुआ है। टोटल आठ बार हम यूएनएससी के मेंबर बने हैं, और लास्ट हम बने थे ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू सेशन के लिए, क्योंकि ये हर दो साल के लिए बनता है मेंबर, है ना, तो हम लास्ट ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू के लिए बने थे। फाइन, उससे पहले कौन से ईयर्स हैं, तो ये लिखे हुए हैं, आप देख सकते हो। चलो, मतलब नॉट दैट इंपॉर्टेंट कि हर एक साल आप याद करो, पर ठीक है, फिफ्टी, सिक्सटी सेवन, सेवेंटी टू, सेवेंटी सेवन, एट्टी फोर, नाइन्टी वन और टू थाउजेंड इलेवन। उसके बाद अब टू थाउजेंड ट्वेंटी वन, ये हमारे थे। पहली प्रेसिडेंट ऑफ यूएनजीए, ये गलत जगह लिख दिया गया है, यूनाइटेड नेशन general assembly में लिख दिया, पर क्योंकि हम इंडिया की बात कर रहे थे तो यहीं लिख दिया। जो यूनाइटेड नेशन general assembly हमने देखी ना, उसमें जो प्रेसिडेंट है एक एक साल के लिए अपॉइंट किए जाते हैं। Yes, so United Nation General Assembly महासभा में इंडिया की पहली, इंडिया की तरफ से पहले प्रेसिडेंट जो बने थे वो एक महिला थी, क्या नाम है? Vijayalakshmi Pandit. Vijayalakshmi Pandit, she she had become the first president from India in United Nation General Assembly. और यहाँ आप मुझे बताएंगे ईयर, कौन से साल में she had become the president of UNGA, ठीक है। चलिए, इसमें कोई कंफ्यूजन तो नहीं ना, ये यूएनजीए की बात हो रही है। यूएनजीए हर साल अपना प्रेसिडेंट चेंज करता है, यूनाइटेड नेशन Security Council हर महीने अपना प्रेसिडेंट चेंज करता है, उसके प्रेसिडेंट की बहुत ज्यादा कुछ इंपॉर्टेंस नहीं है, लेकिन यूएनजीए के प्रेसिडेंट को इंपॉर्टेंस दी जाती है। तो विजयलक्ष्मी पंडित जो है वो बनी थी पहली president of UNGA from India. Year आप मुझे बताओगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Now coming over to functions and powers of Security Council. Security Council के पास में क्या क्या पावर्स हैं, क्या क्या फंक्शंस हैं। तो सबसे पहला इंटरनेशनल पीस और सिक्योरिटी, उसको मेंटेन करनी है। डिस्प्यूट की सिचुएशन अगर होती है तो उसको इन्वेस्टिगेट करेगा, क्यों हुआ कोई डिस्प्यूट, इंटरनेशनल डिस्प्यूट। फिर मेथड्स रेकमेंड करेगा कि कैसे इस डिस्प्यूट को सेटल किया जा सकता है। अगर सेटल नहीं हो रहा है तो आर्मामेंट्स को भाई अगर कोई दो देश हैं अपने आर्म्स के ऊपर अड़ गए कि नहीं हम तो आ, आ, अपने पास न्यूक्लियर वेपन्स बनाएंगे एटसेट्रा, तो प्लान्स बनाना कि कैसे आर्मामेंट को रेगुलेट किया जाए ताकि हर कोई एक दूसरे के ऊपर हथियारबाजी ना करे। तो जैसे न्यूक्लियर ट्रीटी हो रखी है कि हर कोई बिना परमिशन के यूएन मेंबर्स अपने न्यूक्लियर वेपन्स नहीं रेडी कर सकते हैं। To call on members to apply economic sanctions, अगर ज़रूरत पड़े भाई डिस्प्यूट सेटलमेंट नहीं हो पा रहा और किसी ने कोई ना कोई रूल तोड़ दिया है तो उसके ऊपर सैंक्शंस लगाना, आप सुनते होगे ना रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगा दिए गए हैं, तो एक तरह से पेनल्टी समझ लीजिए, इकोनॉमिक सैंक्शन लगाना या ऐसे तरीके जिनसे किसी भी देश का अग्रेशन रोका जा सके कि भाई आप दूसरे के ऊपर अग्रेशन मत दीजिए। उसके अलावा अब जैसे रशिया ने यूक्रेन के ऊपर फॉर एग्जांपल अग्रेशन शो किया तो उसके ऊपर सैंक्शंस लगे, पहले डिस्प्यूट सेटलमेंट की कोशिश की गई, फिर वार्निंग्स दी गई, फिर सैंक्शंस लगाए गए, फिर कुछ और तरीके अपनाए जाएंगे, मिलिट्री एक्शंस तक लिए जा सकते हैं अग्रेसर के अगेंस्ट। फाइन, तो ये तो पूरा हो गया सिक्योरिटी से रिलेटेड फंक्शन नंबर वन। उसके अलावा recommend admissions of new members to UN, हमने देखा ही था, ये रेकमेंड करेगा यूएनजीए, फिर उनको इलेक्ट करेगा। Recommend UNGA the appointment of secretary general, और असेंबली के साथ मिलकर के ये ICJ के जजेस को भी इलेक्ट करती है। तो अब एक तो हमने बोला <coughs> नए कौन कौन से देश यूएनजीए में आएंगे वो ये रेकमेंड करेगा, सेक्रेटरी जनरल कौन बनेगा वो UNSC रेकमेंड करेगा। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में कौन से जजेस बैठेंगे, वो पंद्रह जजेस, उनको भी यूएनजीए के साथ में मिलकर के UN Security Council इलेक्ट करता है, यानी यूएनजीए प्लस UNSC मिलके इलेक्ट करते हैं जजेस, कहाँ के, ICJ international court of justice के। ठीक है, फंक्शन समझ में आ गए, चलें आगे। Membership and election of Security Council. अब यहाँ पे जो आपको ये पिक्चर्स वगैरह दी गई है ना, everything is important, take note of it. तो देखो UN Security Council के मेंबर्स हमने बोला पांच तो परमानेंट है, यूके, यूएस, चाइना, रशिया और फ्रांस। दस नॉन परमानेंट मेंबर्स जो है ना, कैसे डिसाइड किया जाता है कौन बनेंगे दस नॉन परमानेंट मेंबर? रैंडमली डाल देते हो, किसी को भी बिठा सकते हैं इलेक्शन करके? नहीं, इसके लिए कोटा है, है ना, कि जैसे हमारे भी क्या होता है पार्लियामेंट के अंदर, असेंबलीज के अंदर अलग अलग स्टेट के पास में कोटाज होते हैं कि यहाँ से इतने मेंबर्स आ सकते हैं, यहाँ से इतने मेंबर्स आ सकते हैं, राइट। सिमिलरली व्हाट हैपेंस कि जो टेन नॉन परमानेंट मेंबर्स हैं उनके लिए डिविजन्स कर दिए हैं कि इन टेन में से अफ्रीका से तीन मेंबर्स आ सकते हैं, एशिया से दो आ सकते हैं, यानी अफ्रीका एशिया को मिला लो तो पांच मेंबर्स तो यहाँ से आएंगे। पॉपुलेशन एटसेट्रा के बेसिस पे ये डिवीजन किए जाते हैं। फिर लैटिन अमेरिका और कैरेबियन, लैटिन अमेरिका क्या होता है, साउथ अमेरिका और सेंट्रल अमेरिका को मिला के लैटिन अमेरिका बोलते हैं ना। लैटिन अमेरिका और आसपास के जो आइलैंड्स है कैरेबियन वगैरह, वहां से टोटल दो मेंबर्स आ सकते हैं। तीन सॉरी दो मेंबर्स वेस्टर्न यूरोप से, आने ही आने चाहिए और एक ईस्टर्न यूरोप से। तो ये जो 10 मेंबर्स होंगे ये इस रेशियो के अंदर चुने जाने चाहिए। अब इनमें से कौन से कंट्री को आप चुनते हो वो आपके इलेक्शन के बेसिस पे हो जाएगा। So this much is clear to you? Yes, तो जल्दी से आ जाओ। हर साल general assembly जो है वो 5 non permanent members out of 10 elect करती है। अब यहाँ ध्यान दीजिएगा, हमने बोला ये जो 10 नॉन परमानेंट मेंबर्स होते हैं 2 इयर्स के लिए अपॉइंट किए जाते हैं, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं है कि एक बार इलेक्शन होगा और 10 मेंबर्स चुन लिए और बिठा दिए, नहीं, हर साल 5-5 मेंबर्स का अपॉइंटमेंट किया जाता है, हर साल 5 मेंबर्स का, क्योंकि 5 मेंबर्स की अलग अलग रोटेशन चलती रहती है। इस साल 5 जाएंगे, 5 नए आएंगे, अगले साल 5 जाएंगे, 5 नए आएंगे। ओके, अगली स्लाइड पे और मैं इस बात को समझाऊंगी। तो अभी इतना देख लीजिए, यूएनजीए 5 नॉन परमानेंट मेंबर्स को इलेक्ट करता है हर साल इन 10 में से, और वो जो 5 मेंबर्स आएंगे वो 2 साल की अपनी पूरी टर्म क्लियर करेंगे। यानी अगर 23-24 के लिए किसी को लाया गया है तो वो 23-24, 24-25 खत्म करेगा, फिर जाएगा। ठीक है, कैसे होगा अगली स्लाइड पे और देखेंगे। अभी इतना देखिए, 10 नॉन परमानेंट मेंबर्स जो हैं वो रीजनल बेसिस पे डिस्ट्रीब्यूट करके चुने जाते हैं। अफ्रीका एशिया से 5, ईस्टर्न यूरोप से 1, लैटिन अमेरिका कैरिबियन से 2, वेस्टर्न यूरोप और अदर स्टेट से भी 2। ठीक है, यही हमने यहाँ पे डायग्राम में देख लिया। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि भाई अगर कोई ऐसा देश है जो जिसके ऊपर सिक्योरिटी का थ्रेट है फॉर एग्जांपल, और वो ना तो इन 10 नॉन परमानेंट मेंबर में है ना ये परमानेंट मेंबर में है, तो क्या वो यूएनएससी का मेंबर बन सकता है? वहां जो डिस्कशंस हो रहे हैं उसी देश से रिलेटेड डिस्कशन हो रहे हैं, है ना। मान लीजिए यूक्रेन है फॉर एग्जाम्पल, और वो बोलता है भाई मेरे देश का की बैंड बजा रखी है, मेरे देश पे अटैक कर रखा है, मैं तो मेंबर ही नहीं हूँ कहीं भी, तो अब मैं यूएनएससी में बैठूँ या नहीं बैठूँ, क्योंकि मुद्दा तो मेरे देश का चल रहा है। तो ऐसे केस में ये जो मेंबर नेशन, ये जो नेशन है जो मेंबर नहीं है यूएनएससी का, वो बैठ सकता है मीटिंग्स में, अपनी बात बोल सकता है, अपना पक्ष रख सकता है, लेकिन डिसीजन मेकिंग में हिस्सेदारी नहीं है, वोटिंग वगैरह वो नहीं कर सकता। तो आप आइए, आप अपना केस प्रेजेंट कीजिए और आप शांति से बैठ जाइए, ठीक है। सो अगर member nation which is not a member of Security Council, वो पार्टिसिपेट कर सकता है without a vote, no right to vote, ठीक है। बस इतनी सी बात इसमें यहाँ पे आ जाती है। अब अगली स्लाइड पे चलते हैं जहां आपको समझ में आएगा ये पांच पांच साल की क्या साइकिल थी। देखिए ये जो 10 नॉन परमानेंट मेंबर्स हैं, कहाँ पहुंच गए हम, वेट, ये जो 10 नॉन परमानेंट मेंबर्स हैं, ये तो आपने देख लिए परमानेंट। इन 10 नॉन परमानेंट में यहाँ ध्यान दीजिए, ये क्योंकि करंट पोजीशन आपको बता रखी है आज की तारीख में, एज ऑन 2023 अगस्त एंडिंग, 5 नॉन परमानेंट मेंबर 22-23 टर्म और पांच परमानेंट मेंबर 23-24 टर्म के लिए बैठे हुए हैं। इन द सेंस कि इनका चुनाव 2022 में किया गया, अब ये 2022 पूरा करेंगे, 2023 पूरा करेंगे, ठीक है। अच्छा, ये यूएनएससी की जो मेंबरशिप है ना, ये कैलेंडर ईयर पे चलती है, यानी कि इनका टेन्योर कब शुरू होता है? फर्स्ट जनवरी से शुरू होता है। ये ऐसा नहीं है कि सितंबर सितंबर वाली साइकिल नहीं, ये जैन टू जैन चलते हैं। तो ये 2022 जनवरी से 2023 दिसंबर तक ये पांच मेंबर्स हैं जो कि अपना कार्यकाल पूरा करेंगे। और ये जो पांच हैं, क्योंकि इनको 2023 में चुना गया है, हमने देखा था ना यूएनजीए हर साल पांच पांच मेंबर्स नॉन मेंबर्स ले, नॉन परमानेंट मेंबर्स लेके आता है। तो ये पांच मेंबर्स कब चुने गए? 2022 में चुने गए, तो ये 2023 एंड तक काम करेंगे। ये पांच मेंबर्स कब चुने गए? 2023 में चुने गए, तो ये 2024 एंड तक काम करेंगे। और पांच मेंबर्स ऑलरेडी चुन लिए गए हैं जो 2024 यानी 2024 में ज्वाइन करेंगे जनवरी में, और ये आउट हो जाएंगे, these all will go out, क्योंकि इनका टेन्योर खत्म हो जाएगा दिसंबर में और इनका टेन्योर चालू हो जाएगा, तो अगेन टेन मेंबर्स हो जाएंगे। अगले साल क्या होगा? इनका टेन्योर खत्म, पांच और मेंबर्स आ जाएंगे। सो इस तरह से पांच पांच मेंबर्स आते रहते हैं, पांच पांच मेंबर्स जाते रहते हैं और टेन नॉन परमानेंट मेंबर्स बने रहते हैं। I hope you have understood this point, ठीक है। तो अब क्या होने वाला है? अब दिसंबर एंड में, या आप मान लीजिए फर्स्ट ऑफ जनवरी में क्या होगा, ये पांचों तो चले जाएंगे बाहर और ये पांचों आ जाएंगे अंदर। फिर ये 2024 की बात की मैंने, फिर फर्स्ट जनवरी 2025 में क्या होगा, ये पांचों चले जाएंगे बाहर, कोई और पांचों आ जाएंगे अंदर, राइट। तो अब जो five new non permanent members decide कर लिए गए हैं अगले सेशन के लिए, Sierra Leone, Slovenia, Algeria, Guyana, Republic of Korea, और उनके साथ में Switzerland, Ecuador, Malta, Japan, Mozambique मिलकर के काम संभालेंगे। प्रेजेंटली कौन काम संभाल रहे हैं यूएनएससी नॉन परमानेंट मेंबर्स का? So Albania, Brazil, UAE, Ghana, Gabon, Switzerland, Ecuador, Malta, Japan and Mozambique, ठीक है। चलो यहां तक भी समझ में आ गया, कोई तकलीफ, समस्या, परेशानी? I hope not. चलो अब हम आते हैं, हाँ जी, ये वीटो पावर, ये veto power. What is considered the most undemocratic feature of United Nations? So, United Nations Security Council की फाइव परमानेंट members की वीटो पावर ये मानी जाती है सबसे ज्यादा अनडेमोक्रेटिक कैरेक्टर। वीटो पावर का मतलब होता है ये मना कर सकते हैं कि नहीं, मैं इस डिसीजन से सहमत नहीं हूं। और अगर ये पांच मेंबर्स, जो पांच परमानेंट मेंबर्स हैं, UK, US, Russia, China, France, इन्होंने इनमें से एक ने भी अगर मना कर दिया तो नो मैटर बाकी चौदह राजी हों तो भी डिसीजन नहीं हो सकता। Got it, right. So veto power refer करता है कि जो पावर है परमानेंट मेंबर्स की to reject any resolution, reject के no I am against it. ये चुप रहे तो ठीक है, ये बोले नहीं मैं वोट ही नहीं करता तो ठीक है, फिर आगे मेजोरिटी कैसे वर्क करेगी हम देखेंगे। लेकिन अगर ये बोले no I do not agree तो काम नहीं आगे बढ़ेगा, ठीक है।
If any one of the five members cast a negative vote, ये ध्यान रखिएगा, कई बार एग्जामिनर पूछ सकता है आपसे, अगर नेगेटिव वोट होगा तो ही वो डिसीजन अप्रूव नहीं होगा, अगर ये वोट ही नहीं देते तो कहानी आगे बढ़ सकती है। अनकंडीशनल वीटो, ये कंडीशनल भी नहीं है, ये अनकंडीशनल है। आपकी जितनी बार मर्जी आप अपनी वीटो पावर यूज करो, कोई लिमिट नहीं है, आप पचास बार यूज करो। और ये सेम केस हम यहाँ देखेंगे अभी। देखो दो हज़ार ग्यारह से, ये आप पढ़ तो नहीं पाओगे, मैं आपको ऐसे ही समझा देती हूँ बिकॉज पिक्सल्स फटे हुए हैं। चाइना और रशिया जो है उन्होंने सीरिया के ऊपर अपनी वीटो यूज कर रखी है दो हज़ार ग्यारह से। यूएस ने अपनी वीटो बयालीस टाइम्स यूज की है इसराइल के कॉन्टेक्स्ट में नाइनटीन सेवेंटी टू से। पैलेस्टीन मेंबर नहीं बन पा रहा आ, इसका यूएन का, बिकॉज यूएनएससी अप्रूवल इसको अभी तक नहीं मिल रहा है, यूएनएससी मेंबर्स अप्रूव कर ही नहीं रहे। चाइना ने ताइवान का यूएन मेंबरशिप ब्लॉक कर रखा है, इस वजह से ताइवान मेंबर नहीं बन पा रहा है, ठीक है, उसको सॉवरेन कंट्री की तरह रिकॉग्नाइज ही नहीं कर पा रहे हैं यूएन। क्यों? क्योंकि चाइना ने अपनी वीटो यूज कर रखी है। सो, इसी तरीके से जो काफ़ी सारे देश हैं, आप देख रहे हो, जो ये पांचों मेंबर नेशंस हैं परमानेंट मेंबर्स, वो अपनी अपनी वीटो करके और पूरे यूएन को कहीं ना कहीं इन्फ्लुएंस कर देते हैं, ठीक है। तो वन नाइंटी थ्री नेशंस हैं, लेकिन एक्चुअल पावर अगर किसी के पास आ रखी है, यूएनएससी की हम बात करें तो पांच परमानेंट मेंबर्स के पास है। अब जो रिफॉर्म्स प्रपोज किए गए कि भाई क्या किया जाना चाहिए, तो चलो आपने परेशानी बता दी, आपने एग्जाम्पल्स भी आपने कोट कर दिए, इसका रेजोल्यूशन क्या है? तो पहली चीज बोली जा रही है कि भाई नॉन परमानेंट मेंबर्स की संख्या बढ़ाइए। ये आपने पांच के हाथ में पावर कॉन्सेंट्रेट कर दी, दिस इज नॉट राइट. तो अभी बीच में बात आई थी India also has propose to be a part of the permanent members of UNSC, तो देखेंगे अभी कहाँ कहानी पहुंचती है। और दूसरा, वीटो पावर को रेस्ट्रिक्ट करो, अनकंडीशनल कैसे दे सकते हो कि जब तक मर्जी तब तक यूज कर लो। There should be some restriction and the number of members of permanent position should increase, ठीक है। सो यूएन स्ट्रक्चर में मेनली यही क्रिटिसिज्म आता है, एक तो परमानेंट मेंबरशिप का और उनके पास जो अनकंडीशनल वीटो पावर है जिसकी वजह से बाकी लोगों का होना ना होना आप खारिज कर देते हो एक तरह से, है ना। चलिए नाउ अब अगर वीटो पावर कोई यूज नहीं कर रहा है, नहीं कर रहा है तो क्या काम होगा? देखो, अगर आपको एक ड्राफ्ट रेजोल्यूशन पास करना है और परमानेंट, तो पहली चीज तो ये है कि कोई भी परमानेंट मेंबर अपनी वीटो पावर यूज ना करे, यानी पांचों या तो अग्री कर जाएं या चुप हो जाएं, ठीक है। और उसके अलावा nine countries in total should be in favour of that draft, in total including these five, यानी ये पांच आए और उसके साथ चार और आ जाए, या इन पांचों में से कोई एक चुप हो गया, टोटल नौ आ जाए। सो टोटल नाइन अगर पॉजिटिव वोट्स आ जाते हैं फेवर में तो वो ड्राफ्ट पास्ड माना जाता है यूएनएससी के अंदर, ठीक है जी। चलिए, I hope I have explained in detail to you how things work.
अब हम आते हैं थर्ड प्रिंसिपल ऑर्गन के ऊपर, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस या फिर अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय ये उसकी मेन बिल्डिंग है हेग नेदरलैंड्स के अंदर, and this is how it looks from the inside. I am always interested देखने में कि क्या बॉडी कैसी दिखती है, बिकॉज आपको थोड़ा चीज़ें याद रहती हैं, इसलिए मैं पिक्चर्स लगाते चलती हूँ आपके लिए। ठीक है जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। What is international court of justice? So इसका मेन रोल क्या है? अब मान लीजिए डिस्प्यूट आ गया कोई देशों के बीच में और उसको सेटल करना है, तो कोर्ट्स क्या करती हैं, दो देश आएंगे, एक दूसरे पे कोई आरोप होगा तो सेटल करने की कोशिश की जाएगी, नहीं तो अगर सैंक्शंस लगाने हैं वो देखे जाएंगे, या फिर अगर किसी को कोई सुझाव सजेशन चाहिए कि भाई ऐसा ऐसा केस है, इंटरनेशनल लॉ क्या बोलती है, तो इन दोनों ही केसेस के अंदर ICJ रोल में आता है। To settle legal dispute, political dispute की बात नहीं की जा रही, लीगल डिस्प्यूट की बात की जा रही है। ठीक है, सो पॉलिटिकल है तो UNSC यूजुअली आ जाता है पिक्चर में, सिक्योरिटी पॉलिटिक्स से रिलेटेड है। लीगल डिस्प्यूट अगर कहीं पे लॉ ब्रीच की गई है, किसी ने कोई अपनी लाइंस क्रॉस की है, कुछ भी किया है, किसी भी तरह का अगर लीगल डिस्प्यूट है तो यहाँ पे आएंगे, इंटरनेशनल लॉ के हिसाब से उसको सेटल किया जाता है। या फिर अगर किसी को एडवाइजरी ओपिनियन चाहिए लीगल क्वेश्चन से रिलेटेड, यूजुअली यूएन ऑर्गन्स जो होते हैं वो अपने क्वेश्चंस क्वेरीज डाल देते हैं ICJ के आगे कि भाई ऐसे केसेस में क्या करना चाहिए आप बताइए हमें। या फिर जो स्पेशलाइज्ड एजेंसीज होती हैं, स्पेशलाइज्ड एजेंसीज की अलग से मैं क्लास लूंगी क्योंकि काफ़ी सारी स्पेशलाइज्ड एजेंसीज हैं। तो जैसे मैंने बताया था UNESCO, UNICEF, World Trade Organization, World Bank etcetera, तो वो जो स्पेशलाइज्ड एजेंसीज हैं वो भी इनसे एडवाइस लेती रहती हैं क्योंकि इंटरनेशनल लॉ में महारत है इन लोगों की। तो ये दो फंक्शंस इसके होते हैं। ठीक है, कितने जजेस होते हैं? फिफ्टीन जजेस होते हैं। फिफ्टीन जजेस नाइन ईयर्स के लिए इलेक्ट किए जाते हैं। कितने इयर्स के लिए? नाइन इयर्स के लिए इलेक्ट किए जाते हैं। दोनों फिगर्स ध्यान रखेंगे। UNSC के UNSC में परमानेंट मेंबर्स तो हैं ही, लेकिन नॉन परमानेंट मेंबर्स टू इयर्स के लिए थे। ठीक है, लेकिन अगर हम बात करें ICJ की तो ये जो पंद्रह जजेस हैं नौ साल के टेन्योर के लिए लाए जाते हैं। और कौन इलेक्ट करता है? यूएनजीए एंड UNSC दोनों मिलकर इलेक्ट करते हैं, असेंबली, general assembly और Security Council. अब लेकिन अब ये जो नौ साल है तो क्या होता है, हर तीन साल के अंदर, हर तीन साल के अंदर वन थर्ड जजेस इलेक्ट किए जाते हैं। वही जैसे हमने देखा UNSC में हर साल पांच नॉन परमानेंट मेंबर्स आते हैं, इसी तरह से one third of the court is elected every three years, हर तीन साल में वन थर्ड इलेक्शन वापस हो जाएंगे। नाउ एट अ टाइम, एक टाइम में कोर्ट के पंद्रह मेंबर्स एक से ज्यादा नेशन को, मतलब एक नेशन से एक से ज्यादा इंसान उस जज वाली बेंच पे नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि इंडिया से दो जजेस बैठ गए, ठीक है। तो एट अ टाइम एक नेशन एक ही जज के तौर पर रिप्रेजेंटेड होना चाहिए। कहाँ पर है ये? पीस पैलेस, हेग, नेदरलैंड्स के अंदर इसकी सीट है, यानी उसको हेडक्वार्टर्ड है। ओनली प्रिंसिपल ऑर्गन है जो कि यूएसए के अंदर लोकेटेड नहीं है, ये नेदरलैंड्स में लोकेटेड है। इसकी ऑफिशियल लैंग्वेजेस मैंने आपसे पूछा था क्वेश्चन। अब यूएन की तो छह ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं, स्कार्फ से हमने याद किया था, लेकिन ICJ जो है उसकी दो ऑफिशियल लैंग्वेजेस है, English and French, English and French.
ICJ से पहले permanent court of international justice हुआ करता था, जिसको लीग ऑफ नेशन ने एग्जिस्टेंस में लाया था, लेकिन फिर बाद में उसी के सारे रूल्स रेगुलेशन को एक तरह से ICJ के अंदर अडॉप्ट कर लिया गया। ठीक है, सिंपल है, नथिंग डिफिकल्ट। कुछ एक फैक्ट देख लीजिए। अब ICJ के अंदर भी प्रेसिडेंट होता है, तो अभी करंट प्रेसिडेंट कौन है? Current president is Joan E Donoghue. Joan E Donoghue, she is the current president. और जो प्रेसिडेंट वाइस प्रेसिडेंट होते हैं वो हर तीन साल में ही एब्सोल्यूट मेजॉरिटी से इलेक्ट कर लिए जाते हैं। सिंपल मेजॉरिटी होती है, एब्सोल्यूट मेजॉरिटी होती है, टू थर्ड मेजॉरिटी होती है। एब्सोल्यूट मेजॉरिटी यानी कि जो मैक्सिमम जितने भी मेंबर्स हैं, आप प्रेजेंट हो या नहीं हो, लेकिन अगर मान लीजिए टोटल फिफ्टीन मेंबर्स हैं तो इनमें से मेजॉरिटी देखी जाएगी। और सिंपल मेजॉरिटी क्या होती है, मान लीजिए टेन में से ट्वेल्व ही प्रेजेंट है तो इनमें से मेजॉरिटी देखी जाएगी। प्रेजेंट में से जब अपन मेजॉरिटी देखते हैं तो सिंपल मेजॉरिटी मानी जाती है। टोटल में से जब आप मेजॉरिटी देखोगे एब्सोल्यूट मेजॉरिटी मानी जाती है, तो यहाँ पे एब्सोल्यूट मेजॉरिटी फंक्शन में आती है। अच्छा, अब ये व्यक्ति कौन है? ये साहब हैं जस्टिस दलवीर भंडारी। जस्टिस या जज दलवीर भंडारी इंडिया से हैं एंड 2012 से ये मेंबर हैं ICJ के। अभी वापस भी अपॉइंट हुए, 2023 के अंदर वापस से रीअपॉइंट हुए हैं और इन्होंने बहुत हल्ला मचा दिया था अपने अपॉइंटमेंट से, क्योंकि पहली बार पहली बार ICJ के अंदर यूके से कोई भी जज नहीं है। इनके और उनके बीच में ये कॉम्पिटिशन चल रहा था और ये जीत गए थे। ठीक है, तो आप ये ध्यान रखेंगे सत्ताईस अप्रैल, ट्वेंटी सेवन अप्रैल ट्वेंटी ट्वेल्व से जस्टिस दलवीर भंडारी हैं जो कि ICJ के मेंबर जज हैं और ये इंडिया को रिप्रेजेंट करते हैं। Okay, coming over to ECOSOC, economic and social council, यानी कि आर्थिक तथा सामाजिक परिषद। चलें ECOSOC पे, चलो। ओके, सो ECOSOC की अगर हम बात करें, ये कैसे जाएगा? नहीं जा रहा है, कोई बात नहीं, रुको, अभी भी नहीं जा रहा है, नो प्रॉब्लम। सो ECOSOC जो है वो general assembly के अंडर में ही आता है। ओवरऑल अथॉरिटी किसकी है ECOSOC के ऊपर? यूएनजीए की अथॉरिटी होती है। ECOSOC बेसिकली एक सेट एरिया के अंदर डेलिबरेशंस करते हैं, जैसे इकोनॉमिक मैटर्स हो गए, सोशल मैटर्स हो जाएंगे, एनजीओ वगैरह जितने भी होंगे अच्छे लेवल के, इंटरनेशनल लेवल के, वो इनसे कोऑर्डिनेट करते हैं। एनवायरनमेंट रिलेटेड जो भी मैटर्स होंगे उन पे मेन डेलिबरेशंस ECOSOC करता है। सो यूएनजीए के अंडर में ही आता है ECOSOC, लेकिन इनका मेन काम क्या है? फोरम है जहां पे डिस्कस किए जाते हैं economic issues, social issues and हाँ ये रहा एनवायरमेंटल इश्यूज। ठीक है, तो आप अगर बात करेंगे यूनेस्को की, यूनिसेफ की, या जितनी भी स्पेशलाइज्ड एजेंसीज हैं वो यूएन में किससे कोऑर्डिनेट करती हैं? क्या वो यूएनजीए वाले ऑर्गन से कोऑर्डिनेट करती हैं, यूएनएससी से करती हैं, किससे? नो, वो ECOSOC से करती हैं। तो जितनी भी स्पेशलाइज्ड एजेंसीज हैं जो अग्रीमेंट से जुड़ी हुई हैं यूएन के साथ, वो बेसिकली यूएनएससी से कोऑर्डिनेट करती हैं। जितने भी इंटरनेशनल एनजीओज हैं, क्योंकि ये देख, ये यूनिसेफ ECOSOC देखता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट होना चाहिए, सबका भला होना चाहिए, सबका विकास होना चाहिए, ह्यूमन मैटर्स जो हो जाएंगे, ह्यूमन डेवलपमेंट से रिलेटेड जो होगा, सोशल से रिलेटेड जो भी कुछ होगा, सब इनसे आके कोऑर्डिनेट करते हैं, ठीक है। सो पॉलिसी रिकमेंडेशंस के भाई किस तरह की पॉलिसीज हमें बनानी चाहिए इकोनॉमिक मैटर्स में, सोशल मैटर्स में, ये पॉलिसीज का रिकमेंडेशन ECOSOC देता है। फिर उसके ऊपर final debate and discussion UNSC करती है, यूएनजीए करती है। I am so sorry, please do not get confuse, मैं वापस बोलती हूँ ये लाइन। इकोनॉमिक सोशल काउंसिल का क्या काम है? ये मेनली क्या देखेंगे कि जो भी सोशल प्रोग्रेस है हो रही है नहीं हो रही है, बेटर स्टैंडर्ड्स ऑफ लिविंग मिल रहे हैं नहीं मिल रहे हैं, और ऐसे पॉलिसी रिकमेंडेशंस देना जिनके ऊपर फिर यूएनजीए डेलिबरेशंस करेगा। मतलब पहले ये डिस्कशंस करते हैं और फिर अपनी फाइनल रिकमेंडेशंस जो है पॉलिसी की वो यूएनजीए को देते हैं, फिर वो लोग फाइनल डिसीजन करके उसको एप्लीकेशन में डाल देते हैं, ठीक है। तो it is a central platform UN का for reflecting, debate, innovative thinking, किससे रिलेटेड? सस्टेनेबल डेवलपमेंट। तो हम जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स बोलते हैं ना, वो भी इन्होंने ही पॉलिसी बना के रिकमेंड की थी, और उस पर कितना काम हुआ नहीं हुआ ये फॉलोअप भी कौन करेगा, यही करेंगे। तो जितने भी social, economic, environmental related matters हैं उनकी पॉलिसी बनाना और यूएनजीए को रिकमेंड करना, उस पर कितना काम हुआ नहीं हुआ वो देखना, सारी स्पेशलाइज्ड एजेंसीज से कोऑर्डिनेट करना, सारे एनजीओज के टच में रहना, ये सारा काम ECOSOC करता है। आगे बात समझ में? ठीक है, आगे चल लो। तो इतना ही है, क्योंकि अब इसमें कितने मेंबर्स होते हैं? इसमें होते हैं टोटल 54 मेंबर्स। ECOSOC में 54 मेंबर्स होते हैं जो कि general assembly ही अपॉइंट करती है थ्री ईयर टर्म के लिए, थ्री ईयर टर्म के लिए। ओके, देन uh, ये हमने सारी बातें कर ली हैं। करंट प्रेसिडेंट कौन है ECOSOC की? चिली की पॉला नार्वसेज, Narvaez, not Narvaez, Narvaez. So Paula Narvaez is the current ECOSOC president, Paula Narvaez. I hope ECOSOC is clear to you. फिर हम आ जाते हैं Trusteeship Council, जिसे न्यास परिषद कहते हैं। जो भी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट थी हमने शुरू में पढ़ ली, अब ये बहुत ज्यादा मैटर नहीं है इनके अंदर, छोटा छोटा सा है। सो, ये Trusteeship Council है। Trusteeship Council की जो मीटिंग्स होती थी ना, तो वहाँ पे ये जो एक स्टैचू है ये बहुत इंपॉर्टेंट मानी जाती थी। एक एक ह्यूमन है और उसके ऊपर एक बर्ड है, वो उसको उड़ा के ले जा रही है। बिकॉज Trusteeship Council जब बना था, इसके पीछे ऑब्जेक्टिव क्या था? वेल, इसके पीछे ऑब्जेक्टिव था कि जब यू United Nation एग्जिस्टेंस में आया 1945 में, तो ऐसी ग्यारह ऐसी ग्यारह टेरिटरीज थी जो कि सॉवरेन नहीं थी, यानी वो इंडिपेंडेंट नहीं थी, वो किसी ना किसी के अधीन थी। ओके, तो उनके पास खुद की गवर्नमेंट नहीं थी, खुद का पॉलिटिकल सिस्टम नहीं था। तो ये जो इलेवन टेरिटरीज थी ये यूएन Trusteeship Council के अंडर में डाल दी गई थी कि आप इनको डेवलप कीजिए, इनको सॉवरेन बनाने, या तो ये किसी नेशन का हिस्सा बन जाएं, ठीक है, नहीं तो इंडिपेंडेंट हो जाएं। तो ये अभी कहीं भी नहीं लाई कर रही थी। तो ये इस पर्पज से Trusteeship Council को बनाया गया था ताकि आप उन टेरिटरीज को डेवलप करो हर लिहाज से और फिर उनको उनको सॉवरेनिटी मिल जानी चाहिए, या तो एज एन इंडिपेंडेंट नेशन या फिर वो किसी और नेशन के अंदर मिक्स हो जाए, विलय हो जाए, उसका पार्ट बन जाए। So Trusteeship Council is made up of 5 permanent members of Security Council. वही जो Security Council में थे ना, UK, US, Russia, China and France, वही यहाँ के 5 परमानेंट मेंबर्स थे और इन्हीं को ट्रस्टी बना दिया गया था, यानी आप आप ध्यान रखोगे उन 11 टेरिटरीज का। इंटरनेशनल सुपरविजन दिया गया था 11 ट्रस्ट टेरिटरीज का कि आप उनका एडवांसमेंट प्रमोट करो, या तो खुद की सरकार बना लें, इंडिपेंडेंट हो जाए, नहीं तो फिर किसी ना किसी में मिक्स हो जाए। वैसे मेन कोशिश की जा रही थी वो खुद की इंडिपेंडेंट गवर्नमेंट बना सके। ट्रस्ट टेरिटरी, अब ये जो हम बोल रहे हैं ना 11 ट्रस्ट टेरिटरीज थी, ट्रस्ट टेरिटरी क्या थी? नॉन सेल्फ गवर्निंग टेरिटरीज थी, जिनको कि Trusteeship Council के अंदर में डाल, इनके पास खुद की सरकार नहीं थी, कुछ नहीं था, तो या तो आप अपनी बना लो या किसी और के साथ मिक्स हो जाओ। अब क्या Trusteeship Council आज भी बहुत एक्टिवली फंक्शन कर रहा है? नहीं, नहीं। ये जो Trusteeship Council है इसने 1994, फर्स्ट नवंबर 1994 में अपने ऑपरेशन सस्पेंड कर दिए गए थे। इस काउंसिल को खत्म नहीं किया गया है, एग्जिस्टेंस में आज भी है, लेकिन इसके ऑपरेशन सस्पेंड कर दिए, यानी हम तब तक काम नहीं करेंगे जब तक ज़रूरत नहीं पड़ती है। ओके, सो एम क्या था इसका कि भाई जितनी भी 11 ट्रस्ट टेरिटरीज हैं उनको सॉवरेन बनाना। तो 1994, फर्स्ट नवंबर 1994 में जितनी भी ट्रस्ट टेरिटरीज थी उनकी सेल्फ गवर्नमेंट आ गई, या तो वो सेपरेट स्टेट बन गए या उन्होंने नेबरिंग इंडिपेंडेंट कंट्रीज को ज्वाइन कर लिया। और इसकी वजह से फर्स्ट नवंबर 1994 को ट्रस्टीशिप ऑपरेशंस काउंसिल के ऑपरेशंस खारिज हो गए, बंद हो गए, सस्पेंड हो गए, सस्पेंड हो गए। लास्ट जो टेरिटरी थी जिसको इंडिपेंडेंस मिली, पलाव, ये ध्यान रखिएगा, लास्ट यूएन ट्रस्ट टेरिटरी थी जो इंडिपेंडेंट हुई पलाव, और उसके बाद में first November 1994 operations got suspended. ठीक है जी, तो एनुअल मीटिंग नहीं करेंगे अब, ऐसा डिसाइड हुआ। ओकेजनली जब रिक्वायर्ड होगा तो आकर के हम मिल लेंगे। लास्ट हम आते हैं सेक्रेटेरिएट पे। इसके बाद बहुत इंटरेस्टिंग सेशंस आएंगे, क्वेश्चंस देखेंगे, कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स देखेंगे, सो मजा आएगा। अभी तक जो भी पढ़ा है उससे रिलेटेड अभी आपका एक रिकॉल टेस्ट भी आ जाएगा, PYQs भी आ जाएंगे, सब कुछ देखते हैं। सेक्रेटेरिएट यानी सचिवालय। अब किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का काम एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क के बिना तो पूरा हो ही नहीं सकता, नहीं हो सकता ना। तो यूएन पीस कीपिंग फोर्सेस होती हैं, जो भी यूएन का काम हो रहा है कहाँ से कोऑर्डिनेट हो रहा है, कौन देख रहा है, इतनी मीटिंग्स होती हैं, उनके एजेंडाज, उन पे काम हुआ, टारगेट कहाँ तक पहुंचे, सारा कोऑर्डिनेशन, सारा एडमिनिस्ट्रेशन कहाँ से वर्क करता है, सेक्रेटेरिएट से वर्क करता है। न्यूयॉर्क में ही ये भी है। और इसी के एडमिनिस्ट्रेटिव हेड को सेक्रेटरी जनरल कहा जाता है, CEO and administrative head of secretary secretariat. So UN secretariat day to day work जो होगा ना यूएन का पूरा, वो सब यहाँ ये संभालता है।
सेक्रेटरी जनरल इसके चीफ एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर, सीईओ नहीं सीएओ होंगे, not CEO, CAO, and head बोल इनको कहा जाता है। सेक्रेटेरिएट में लैक्स ऑफ लोग हैं जो कि काम करते हैं हेड ऑफिस में भी और जो अलग अलग offices across the nation across the globe बने हुए हैं वहाँ से। सो यूएन स्टाफ मेंबर्स हैं, अलग अलग ड्यूटी स्टेशन से वो काम करते हैं। सेक्रेटेरिएट भी फिर डिपार्टमेंट वाइज डिवाइडेड होता है, जैसे कुछ एचआर फंक्शन देखेगा, कुछ फिनेंस फंक्शन देखेगा, कुछ प्रमोशन फंक्शन देखेगा, कुछ कोऑर्डिनेशन देखेगा, एटसेट्रा। सो अलग अलग डिपार्टमेंट्स होते हैं, वो आपस में कोऑर्डिनेट करते हैं, जैसे हर कोई ऑफिस चलता है। तो ये यूएन का ऑफिस है, ऐसा समझिए आप, ठीक है। और मेजॉरिटी जो काम है वो न्यूयॉर्क से होता है, लेकिन उसके अलावा भी तीन मेजर ऑफिसेज हैं हेडक्वार्टर के बाहर भी, और रीजनल इकोनॉमिक कमीशंस भी हैं जहाँ से काम चलता है। अब हम आते हैं सेक्रेटरी जनरल को कैसे अपॉइंट किया जाता है, पढ़ चुके हैं हम। यूएनएससी यानी Security Council जो है वो रेकमेंड करेगा, किसको रेकमेंड करेगा? यूएनजीए को रेकमेंड करेगा कि भाई इसको आप बना लो। फिर यूएनजीए उसके ऊपर वोटिंग डेलिब्रेशन करके और अपॉइंट कर लेगा, ठीक है। एंड uh, कितने टेन्योर के लिए, कितने टर्म के लिए इनको रखा जाता है? फाइव ईयर टर्म के लिए, जो कि दो बार रिपीट हो सकती है, ठीक है, up to two consecutive terms, यानी मैक्सिमम दस साल के लिए एक जो सेक्रेटरी जनरल है वो सर्व कर सकता है, पाँच पाँच साल की दो टर्म कर सकता है, इससे ज़्यादा वो नहीं कर सकता। अब बात करते हैं करंट सेक्रेटरी जनरल कौन है। सो ये कौन है? ये हैं हमारे एंटोनियो गुटेरेस। कहाँ नाम लिखा है इनका? ये रहा करंट सेक्रेटरी जनरल यूएन के एंटोनियो गुटेरेस। ये अपनी सेकंड टर्म में है, फर्स्ट टर्म पूरी हो चुकी है। नाइन्थ सेक्रेटरी जनरल के तौर पे इन्होंने शुरुआत की थी फर्स्ट जनवरी 2017 में, और इनकी सेकंड टर्म जो है बाईस के अंदर शुरू हो चुकी है। इससे पहले भी ये यूएन से जुड़े हुए थे, यूएन हाई कमिश्नर रह चुके हैं रेफ्यूजीज के लिए काफ़ी टाइम तक, और उससे पहले ये पोर्टुगल के प्राइम मिनिस्टर के तौर पे सर्व कर चुके हैं, ठीक है। बात समझ में आ गई? ओके, इंटरेस्टिंग फैक्ट्स। तो अभी हम जो भी फैक्ट्स देखेंगे वो यूनाइटेड नेशन जनरल सेक्रेटरी से जुड़े हुए पहले देखेंगे, फिर इंडिया से रिलेटेड भी कुछ देखेंगे। तो पहले तो बताइए यहाँ तक सब कुछ समझ में आ गया। हमने सिंस 6 principal organs देखे, यूएनजीए, यूएनएससी, उसके बाद ICJ international court of justice, ECOSOC economic social council, trusteeship council, secretariat. हर एक के फंक्शंस देखे, हर एक में मेंबरशिप देखी, कैसे चुनाव होता है, कैसे मेंबर्स बनते हैं, क्या काम करते हैं। यूएनएससी को हमने बहुत डिटेल में समझा बिकॉज वो एक्चुअली बहुत इंपॉर्टेंट है। आई होप सारी चीज़ें क्लियर होंगी, ठीक है। अब आ जाते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट। पिछले वीडियो में आपसे क्वेश्चन किया था मैंने, who was the first secretary general of UN, पहले महासचिव कौन थे? सो ट्राइवली, नॉर्वे के ट्राइवली। तो इनसे ट्राई ली थी हमने कि चलो ट्राई करते हैं, बना के देखते हैं, इसे याद कर सकते हो।
फिर दूसरे सेक्रेटरी जनरल जिनका आपको नाम ध्यान रखना है, that is Dag Hammarskjold. Dag Hammarskjold जो कि स्वीडन से थे, अकेले ऐसे सेक्रेटरी जनरल हुए who died in office. Died in office का मतलब ये नहीं होता अपने ऑफिस में ही मर गए, no, while on duty, while on work, okay, he died. So the only UN secretary general who died in office, Dag Hammarskjold. और ये सेकंड सेक्रेटरी जनरल थे यूएन के, पहले तो ट्राइबली हो गए, और इनको नोबेल पीस प्राइज पॉस्थ्यूमसली दिया गया था 1961 में। पॉस्थ्यूमसली यानी मरणोपरांत, कि भाई आपने इतना काम किया, इतनी, अ, यू नो, अ, एक इंटरनेशनल पीस बनाए रखने के लिए, बिकॉज आपने सर्विसेज दी और ही died during his work only, so इनको पॉस्थ्यूमसली नोबेल पीस प्राइज से सम्मानित किया गया 1961 में। पॉस्थ्यूमसली याद रखिएगा। फाइन, नेक्स्ट आते हैं हम। So first secretary general of UN from African continent, ये ब्लैक नहीं थे, ये मैं बता दूं, ये अफ्रीकन कॉन्टिनेंट इजिप्ट से थे ये, ठीक है, ये ही वाज फ्रॉम इजिप्ट, आप देख ही सकते हैं, he was not, not the black, uh, secretary general, लेकिन first secretary general from an African, from the African continent, so that was Boutros Boutros Ghali, इनको ब्यूट्रोस घाली बोला जाता था वैसे, ही वाज फ्रॉम इजिप्ट। और अफ्रीकन या अरब कंट्री से, नॉट जस्ट अफ्रीकन, पहले अरब या first African to hold this post, he was an African, लेकिन इनका डिसेंट ब्लैक से नहीं था, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखिए, कौन से नंबर के सेक्रेटरी जनरल थे? 6 नंबर के सेक्रेटरी जनरल थे यूएन के। ओके ओके, फिर हम आते हैं secretary generals of UN to receive Nobel peace prize. एक तो हमने देखा ही डैग हैमरस्कॉट, तो डैग हैमरस्कॉट को पॉस्थ्यूमसली मिला था। फिर ये कौन है? कोफी अन्नान, काफी पॉपुलर सेक्रेटरी जनरल हुए यूएन के, black. Also the first secretary general of UN जो कि, अ, पहले दूसरी पोजीशंस लिए हुए थे और इंटरनली एस्केलेट होते हुए सेक्रेटरी जनरल बने, यानी कि ऐसा नहीं है कि डायरेक्ट अपॉइंटमेंट सेक्रेटरी जनरल पे हो गया इनका, नो, इससे पहले जो भी व्यक्ति थे डायरेक्टली सेक्रेटरी जनरल बनाए गए थे, but he was the first secretary general to emerge from the ranks of UN staff. UN staff थे और इमर्ज होते होते, प्रमोट होते होते इस पोजीशन पे पहुँचे। Also he received peace prize in 2000, Nobel Peace Prize in 2001, and he shared it with UN. तो कौन से साल में यूनाइटेड नेशन को नोबेल पीस प्राइज मिला? यूएन के अलग-अलग जो एसोसिएटेड बॉडीज हैं उनको पीस प्राइज मिलते रहते हैं, लेकिन यूएन को as a body peace prize मिला नोबेल पीस प्राइज 2001 के अंदर, और वो शेयर किया उस समय जो सेक्रेटरी जनरल थे कोफी अन्नान, उन्होंने। तो इन दोनों को नोबेल पीस प्राइज मिला है 2001 में। उससे पहले पॉस्ट्यूमसली मिला है डैग हैमरस्कोल्ड को टू था-, 1961 में। ठीक है जी, यहाँ तक की बातें, ये सब इंटरेस्टिंग फैक्ट्स भी और एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट है। Now a question, who is known as father of United Nations? So जो यूएस प्रेसिडेंट रूजवेल्ट थे उन्होंने ये उपाधि या ये टैग दिया था कॉर्डल हल को। Cordell Hull, he was the secretary of the states if I am not wrong, और इन्होंने काफ़ी अहम भूमिका निभाई थी United Nations को बनाने में वर्ल्ड वॉर टू के एंड के दौरान। So father of United Nations किसको कहा जाता है? किसको कहा जाता है? कॉर्डल हल को। और इनको कैसे कैसे ये चीज़ इस्टेब्लिश की गई कि हाँ he is known as father of United Nation, क्योंकि इनको नोबेल पीस प्राइज 1945 में दिया गया था for playing a prominent part in planning the United Nation, जिसने कि लीग ऑफ नेशन को फिर रिप्लेस किया था। ठीक है, सो अगर कभी पूछ लिया जाए father of United Nation, so Cordell Hull. Cordial relation रहे सब में, है ना, इसलिए कॉर्डल ने यूनाइटेड नेशन की प्लानिंग में बहुत अहम भूमिका निभाई। ठीक है, और किसने इनको ये उपाधि या ये टैग दिया? प्रेसिडेंट रूजवेल्ट। ओके, चलते हैं आगे। Who signed UN Charter on behalf of India? Now this is again very interesting. हमने बोला कि जब यूएन चार्टर पे सिग्नेचर हो रहे थे तो India was also one of the founding members, हमने भी साइन किए हैं तो, लेकिन इंडिया की तरफ से कौन वो व्यक्ति था जिसने यूएन चार्टर पे अपने हस्ताक्षर दिए? तो ये वो व्यक्ति हैं। कौन है ये व्यक्ति? ये हैं सर ए रामास्वामी मुदलियार। सर तो उस समय कल्चर था तो लगा दिया, ए रामास्वामी मुदलियार जी। इन्होंने इंडिया की तरफ से सिग्नेचर किए थे यूएन चार्टर, और ये अपने पूरे डेलीगेट को लीड कर रहे थे। और ये सिग्नेचर कब हुए? 26 जून 1945। ऑफिशियल मेंबर कब बना है इंडिया यूएन का? वो बना है थर्टीएथ अक्टूबर 1945। ठीक है, लेकिन ये इनिशियल साइनिंग ऑफ चार्टर था, मैंने समझा दिया ना, फिर आप वापस जाओगे, फिर रेटिफाई होकर के ऑफिशियल मेंबर बनोगे। तो ये डेट इंपॉर्टेंट है, ये डेट इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, पर ये नाम ध्यान रखिएगा, ए रामास्वामी मुदलियार जी, इन्होंने साइन किया था। करंट, आज की अगर हम बात करें, India's permanent representative to UN कौन है? कौन है जो यूएन में इंडिया को रिप्रेजेंट करने के लिए जाती हैं, मीटिंग्स वगैरह में पार्टिसिपेट करती हैं? सो रुचिरा काम्बोज, आईएफएस है, इंडियन फॉरेन सर्विसेज ऑफिसर है, और अगस्त 2022 से she is the permanent representative of India to the UN, Ruchira Kamboj. Okay, तो दो PYQs आपके लिए हैं फिलहाल, क्योंकि मैंने काफ़ी ढूंढा, मेंस वाले मैंने नहीं लिए हैं, अदरवाइज अगर हम देखें तो इंपॉर्टेंट जो बार बार देखने को मिले। India join United Nation after ratifying the UN charter in which year, यानी कि अप्रूवल के बाद फाइनली ऑफिशियली इंडिया ने ज्वाइन कब किया यूएन को? बहुत बार बता दिया मैंने, बताइए। अक्टूबर 1945, प्रिसाइसली थर्टीएथ अक्टूबर 1945। डेट भी पूछी गई है एक बार पूरी की पूरी, ठीक है। Which of the following is not an official language of UN? UN की टोटल छह ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं, इनमें से एक कौन सी नहीं है? इंग्लिश ये तो है, चाइनीज है, अरबिक बाद में ऐड हुई थी, जापानीज नहीं है। So this is the right answer, this is not the official language of UN. Got it? So this is how questions will be asked.
चलो प्रैक्टिस करते हैं, जो पढ़ा है उसी से रिलेटेड कुछ कुछ पूछते हैं आपसे, बताइएगा। What is the term of United Nation secretary general? जो महासचिव है यूएन के सेक्रेटरी जनरल, उनकी टर्म कितनी होती है? एक साल में मैक्स, एक बार में मैक्सिमम कितने साल वो अपनी सर्विस दे सकते हैं? टर्म, टर्म, फिर उनको वापस री इलेक्ट होके आना पड़ेगा। थ्री, सिक्स, फोर या फाइव? फाइव ईयर टर्म होती है यूएन सेक्रेटरी जनरल की, ठीक है। जैसे एंटोनियो गुटेरेस वो अपनी सेकंड टर्म पूरी कर रहे हैं। Which is the latest country to join United Nations? हमने बोला टोटल 193 कंट्रीज हैं यूएन में, तो ये 193rd नंबर का नेशन कौन सा था सबसे लेटेस्ट जिसने यूएन ज्वाइन किया है? Egypt, South Sudan, Republic of Congo या Lebanon? South Sudan, South Sudan सबसे लेटेस्ट मेंबर है। ओके, चलिए आगे। The head office of ILO is situated at, अब ये तो मैंने आपको पढ़ाया ही नहीं, ये मैं आपको छोड़ रही हूँ, आप आंसर करोगे क्योंकि, ठीक है। सो दिस इज योर, क्योंकि मैंने नहीं पढ़ाया, मैं अभी नहीं पूछूँगी आपसे। इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का जो हेड ऑफिस है वो कहाँ सिचुएटेड, शायद मैंने पढ़ा दिया हो आपको, पिछले सेशन में पढ़ाया था, so it it will not be just justice to ask you right now. चलो ये आप मुझे कमेंट्स में बता दो, ठीक है, राइट डाउन। आपको उससे भी तो कुछ क्वेश्चन पूछूँ ना, सब मैं नहीं बताऊँगी। आईएलओ का हेड ऑफिस कहाँ पर है? पेरिस, जिनेवा, न्यूयॉर्क या हेग, ठीक है। How many member countries are there in UN Security Council? ये तो बहुत बच्चों वाला सवाल हो गया है ना, जिसको नहीं पता उसके लिए भी डिफिकल्ट है। UN Security Council में टोटल कितने मेंबर कंट्रीज होते हैं? यस, 15 होते हैं, 5 में परमानेंट होते हैं, 10 नॉन परमानेंट होते हैं, ठीक है जी। Are we done? Oh, we are done. So with this we are done with the entire functioning of United Nations यानी संयुक्त राष्ट्र। हमने इसकी पूरी प्रीवियस वीडियो में हिस्ट्री, कॉम्पोज, क्यों ये बना, पूरा बैकग्राउंड सब कुछ हमने समझा। आज हमने इसकी पूरी फंक्शनिंग और इसकी कॉम्पोजिशन ढंग से समझी है। अब एक सेशन अगला हम लाएँगे जिसमें हम यूएन की स्पेशलाइज्ड एजेंसीज के बारे में बात करेंगे, बिकॉज अगेन वो बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे आपने आईएलओ देखा, International Labour Organization, it is a it is a specialised agency, right? So member member organisation, specialised agencies इस तौर पे काम करते हैं। सो, ये सब अब पढ़ेंगे, उसके साथ साथ अभी मंथली करंट अफेयर का टाइम भी आ जाएगा, वो भी हम पढ़ेंगे। So take good care of yourself. सब कुछ मैंने पढ़ा दिया है, पीडीएफ आपको बता दिया है कहाँ से आप ले सकते हो। और अगर कोई टॉपिक्स हैं जो आप चाहते हो हम डिस्कस करें तो डेफिनेटली कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन सारी लेंगे एक एक करके, बिकॉज आई नो हर एग्जाम में पूछी जाती है और बहुत इंपॉर्टेंट है और समझना भी बहुत ज़रूरी है। क्या होता है जी ट्वेंटी, क्या होता है ब्रिक्स, हाउ दे फंक्शन, उसके अलावा एस सी ओ क्या होता है, ये सब हम डिस्कस करेंगे। आई होप सेशन ठीक लगा होगा, समझ में आ गया है तो अच्छा है, नहीं समझ में आया तो अच्छा नहीं है। सो, जो भी अपना फीडबैक, क्वेरीज, कमेंट्स, रिक्वेस्ट सब कुछ you can write down in the comment section. इसके अलावा कोई भी और बात करनी हो, कुछ कंसर्न्स हो तो आप हमेशा parcham classes zero six at Gmail dot com पर अपना मेल लिख सकते हो। आप ऐप चैट में डिस्कशंस कर सकते हो, आप फेसबुक या इंस्टाग्राम के सोशल हैंडल जो है parcham के वहाँ लिख सकते हो, नहीं तो मेरा पर्सनल इंस्टाग्राम अकाउंट है richa sharma two three two five, वहाँ भी आप मैसेज कर सकते हो। I will be happy to address all your queries. Take good care of yourself. Bye bye.